भारत की स्पेस एजिंसी इसरो ने अपने खुत के चंद्रयान 3 मिसन को लंच कर दिया है ए स्पेस रॉकेट काई हजारों किलोमीटर तैय करके एक माईने के बाद चंद्रमा में पहुँचेगी उसके बाद चंद्रमा की दक्सने हिस्से में लेंड करेगी जैसे धर्ती की उत्र हिस्सा और दक्सने हिस्सा होती है और इसे ही चंद्रमा की दक्सने हिस्से पे यह स्पेस जान लेंड करेगी आज तक चंद्रमा के अंदर जितने भी मिसन हुए है जितने भी रॉकेट भेजे गये है चाइना, अमेरिका, रासिया दुवरा वो सारे चंद्रमा की उत्री हिस्से पे या उत्री और दक्सनी हिस्से के बीच में दोनों हिस्से की सेंटर में ज़्याता स्पेस जान लेंड किये है आज तक कोई भी स्पेस रॉकेट, स्पेस जान दक्सनी हिस्से पे चंद्रमा की दक्सनी हिस्से पे लेंड नहीं किये क्यूंकि चंद्रमा की दक्सनी हिस्से पे लेंड करना एक बहुती बड़ी चुनाती भरी काम है क्यूंकि इधर हार टाइम अंधेरही रहता है और टेंपरेचर माइनास 200 से 200 तक नीचे चला जाता है और तो और इंसानों के पास चंद्रमा की दक्सनी हिस्से की बारे में खुभी कम जन करी है इसलिए इस्ट्रों ने चंद्रमा की दक्सनी हिस्से पे लेंड करने की हिम्मत दिखाई है अगर ए मिशन सक्सेस्पुल हो जाए तो चंद्रमा की ठक्सनी हिस्से पे लेंड करने वली पहली देश होगी भारत इस रोकी ए चंद्रयान 3 मिशन है इससे भी पहले चंद्रजन 1 और चंद्रजन 2 मिशन भेजा गया है जैसे 2008 में चंद्रयान मिशन 1 भेजा गया था जो चंद्रमा में लेंड किया और चंद्रमा के अंदर पानी है ए बाते कनफम किये और पुरी दुनिया को जान करे दिये उसके बात 2009 में इस लेंडर से इस रोबोट से संपक तूट गयी फिर इस्ट्रों ने 2019 में चंद्रयान 2 मिशन लांच किया जिसमें दो हिस्से थे एक चंद्रमा की कक्सा में घूमेगी और दुसरा हिस्सा चंद्रमा में लेंड करेगी इस लेंड करने की कुछी सेकंड पहले लेंडर में रोबोट में कुछ खारा भी आ गई वो चंद्रमा के उपर क्रास कर गई तूट गई इसी गालती से सीखते हुए इस्ट्रों ने चंद्रयान 3 मिशन तेयर किये है जो 2023 में लांच किये है इस्ट्रों का कहना है ए मिशन हपने गलतियों से सीख के किये है तो ए 100% सक्सेस्पूल होगा ही होगा पहले तो एस पेस जान धर्ती से बाहर जाएगी और धर्ती के चारों तरफ पिथिवी की कक्सा में घूमने लगेगी और पिथिवी से दुरिया बढ़ाने लगेगी पास जाने लगेगी इस सारे करना मा करने के लिए इस पेस जान को एक माहिने से ज्यादा टाइम लग जाएगा उसके बाद करीबन 23 अगस्ट चंद्रमा में लेंड करेगी जो लेंडर लेंड करेगी उसके अंदर से 6 चक्के वाला एक रोबोट निकलेगा चंद्रमा की मिट्टी, वोईदार, टेंपरेचर और बहुत सारी जानकारी एकठा करेगी और सीधा भारत की सेटलाइट को यानि इस्ट्रो की सेटलाइट को भेजेगी इसमें कहीं भी कोई चूप पूरी मिसन को बरबाद कर सकती है लेकिन इस्ट्रो कॉन्फिडेंट है ए मिसन करने के लिए देश का सिर्फ 615 रूपे खर्च होई है आप तो सुने ही होंगे जितने में हमारी इस्ट्रो एक रोकेट भेज देता है उसमें तो अभी के टाइम हॉलिवड मूबी भी नहीं बनती आप यू समझ सकते हो हमारी देश में जितने लोक है हर अत्मी अपनी जेब से 5 रूपे या 6 रूपे जमा कर दे तो 615 कड़ रूपे से भी ज्यादा रूपे जमा हो जाएगी हर आद्मी सेर्फ 5 रूपे या 6 रूपे जमा करने से जितना देश की टेकनोलोजी आगे जाएगी उतना देश का फाइदा है नहीं तो राफेल फाइटर प्लेन या एस 400 जैसी सिस्टेम तीन गुना या चार गुना कीमद्दे के खरीदना पड़ेगा अगर एही चंद्रयान मिशन हम दूसरी देश से करवाते तो इससे 4 गुना या 5 गुना पैसा वो हम से ले लेता इसलिए देश का टेकनोलोजी जितना आगे जाएगी उतना देश का फाइदा है